दोस्तों आज हम एक ऐसी मछली के बारे में बात करेंगे जिसका मार्केट में रेट 400 रुपये से लेकर 500 रुपये इजीली होता है। यदि आप वेस्ट बंगाल से आगे चले जाएंगे नॉर्थ ईस्ट एरिया में तो आपको यकीन मानिए 800 रुपये से 1000 रुपये किलो तक सुनाई पड़ेगा। और यह मछली ही भारत की सबसे कंट्रोवर्शियल फिशेस है, एक विवादास्पद मछली है। यदि आपके पास छोटा एरिया हो, सपोज मान के चलिए आपके पास 1000 स्क्वायर फीट हो या 2000 स्क्वायर फीट हो, या आपका तालाब थोड़ा और बड़ा हो, आधे एकड़ या 1 एकड़ का हो, तब भी आप इसकी आराम से फार्मिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों शायद आप अब तक समझ गए होंगे कि हम किस मछली के बारे में बात कर रहे हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं देसी मांगुर मछली के बारे में। तो वीडियो में मैं शुरू से बता दूं, देखिए कि हाइब्रिड मांगुर जो है वो भारत में बैन है और इसका मेनली रीज़न क्या है कि यह हमारे हेल्थ के लिए तो अच्छा है ही नहीं, साथ ही साथ हमारा जो नेचर है, जो वाटर का जो सिस्टम है, वाटर का जो इकोलॉजी है, उसे पूरा ख़त्म कर देता है। दूसरी तरफ ये जो आपका देसी मांगुर है ये एक हाईली वैल्यूएबल Fish है, बहुत अच्छी मार्केट में प्राइस है और मेडिसिनल Fish है। इसलिए आप कम समय में ज़्यादा मछली बड़ा करके चक्कर में आप जेल जाने का रास्ता मत देखिए, क्योंकि हाइब्रिड मांगुर आपको जेल की ओर ले जाएगा और देसी मांगुर आपको तरक्की की ओर ले जाएगा। मज़े की बात ही, इसको आप तालाब में ही पाल सकते हो, Biofloc में ही पाल सकते हो और पॉन्डलाइनर में तो माशाअल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो आइए, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Koytur fish farming India पे। आज हम बात कर रहे हैं देसी मांगुर मछली के बारे में। इसके फ़ायदे क्या होंगे, देसी मांगुर के लिए क्या क्या फीड आपको देने की ज़रूरत पड़ेगी और यदि आप हार्वेस्ट करते हैं तो देसी मांगुर से आपको कितना कमाई हो सकता है। तो दोस्तों पहला सवाल आता है कि देसी मांगुर पालने में क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो देखिए मैं आपको पहले ही बता दूं, आपके पास चाहे तालाब छोटा हो चाहे बड़ा हो, दोनों में भी आप देसी मांगुर का फार्मिंग कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है कि देखिए एक जो देसी मांगुर की बात करूं तो एक एयर ब्रीदर मछली है, ऊपर आके सांस ले सकती है और दूसरी मछली की जो तुलना में इसको आप हाई डेंसिटी में ईजिली बिना एरिएशन के पाल सकते हैं। पर हाँ, यदि आपकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो तो आपको तो एरिएशन लगाना ही पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है। तीसरी बात है कि देसी मांगुर एक हाई वैल्यूड Fish है, अच्छे प्राइस में बिकती है। मार्केट में इसका रेट कभी भी 400 से 500 रुपये से कम नहीं होता, उससे ऊपर ही बिकता है। और अगर आप रिटेल में बेचने चलें तो हो सकता है रेट आपको और अच्छा मिल जाए। चौथी चीज़, ये एक हार्डी Fish है, यानी कि खराब वाटर पैरामीटर्स में भी ये इजीली सर्वाइव कर लेती है, कम ऑक्सीजन में भी सर्वाइव कर लेती है, विदाउट फीड भी ये लंबे समय सर्वाइव कर लेती है। तो अगर आप नए किसान हो और आपके पास छोटा एरिया हो या छोटा तालाब हो या पॉन्डलाइनर Biofloc की आप सोच रहे हो, तो आप बिल्कुल लो मेंटेनेंस में इस मछली में फार्मिंग कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसे पहले ही मैंने बता चुका हूँ कि हाइब्रिड मांगुर बैन है, तो अब सवाल आता है कि देसी और हाइब्रिड मांगुर में आप अंतर कैसे करोगे।
क्योंकि जब भी आप सीड खरीदेंगे तो बच्चे में इन दोनों को पहचानना थोड़ा टेढ़ा टास्क है। तो देखिए, देसी मांगुर का सिर का जो पोजीशन होता है, पोर्शन होता है, सामने का जो हिस्सा होता है वो चपटा होता है, जबकि दूसरी तरफ यदि हाइब्रिड मांगुर के सिर की बात करें तो थोड़ा सा लंबा होता है। दूसरी जो चीज़ देख लीजिए कि देसी मांगुर का सिर और बॉडी का जो आकार है वो लगभग लगभग आपको इक्वल दिखेगा, एक समानता दिखेगा। दूसरी तरफ हाइब्रिड मांगुर में क्या दिखेगा आपका, इसका जो सिर रहेगा वो बॉडी से ज़्यादा बड़ा रहेगा और हाइब्रिड मांगुर का जो रंग है थोड़ा पीला टाइप का दिखेगा, या चटक मतलब क्या बोलना, एकदम ब्लैक दिखेगा तो एकदम ब्लैक दिखेगा, और या फिर क्रॉस ब्रीड रहेगा तो थोड़े से चकते रहेंगे, कहीं सफ़ेद कहीं पर काला, और या थोड़े से भूरे रंग के भी हो सकते। लेकिन यदि मैं देसी मांगुर की बात करूं तो ये बड़े हो जाएंगे तो या तो प्योर पीले कलर के दिखेंगे या फिर काले कलर के दिखेंगे। यदि मैं बच्चे की बात करूं तो हाइब्रिड मांगुर के बच्चे जो है ब्लैक कलर के दिखेंगे या रेड कलर के दिखेंगे, लेकिन देसी मांगुर के बच्चे को पहचानना काफ़ी आसान है। इनके बॉडी में धारियां बनी होती छोटी छोटी, मैं वीडियो में दिखाता चलूँ आपको। इन धारियों को यदि आप पहचान गए तो इसमें कोई शक नहीं कि ये बिल्कुल देसी मांगुर है। तो आप इस तरीका से इनको पहचान सकते हैं, और हेड की जो स्कल्स है आप उससे भी काफ़ी आसानी से इसको पहचान सकते हैं। तो इस तरीके से आप दोनों में अंतर कर लीजिए, और जब सीड खरीद रहे हैं तो किसी ट्रस्टेड आदमी से खरीदिएगा ताकि आपको इन सब का दिक्कत ना आए। यदि आप हमारी कंपनी से खरीदना चाहें तो बिल्कुल 1000 रुपये का डिस्काउंट तो आपको ऐसे मिल जाता है। आपको करना क्या है, नीचे दिया हुआ बारकोड कस्टमर के नंबर पे फ़ोन करना है और ये जो कूपन कोड दिया हुआ है JY05, इसको आपको सबमिट करना है, आपको इजीली आपको डिस्काउंट जो है मिल जाएंगे। तो दोस्तों, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि छोटे तालाब में इस मछली का पालन करना अच्छा है। बड़े तालाब में थोड़ा दिक्कत होता है क्योंकि जब तक इस मछली को ना सुखा ले पूरा पकड़ना मुश्किल होता है, क्योंकि ये मछली हर टाइप के जगह में सर्वाइव करती है। अगर आपके पास 1 एकड़ का बड़ा तालाब हो तो देखिए इसको आप 3-4 छोटे छोटे तालाबों में डिवाइड कर लीजिए, क्योंकि ये मछली मिट्टी में रहती है और जब आप इसको पकड़ने चले तो मिट्टी के अंदर चली जाती है। और बहुत बड़े साइज का आपका तालाब होगा तो इसको हार्वेस्ट कर पाना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि इनके हार्वेस्टिंग के लिए तालाब को पूरी तरीके से खाली करना बेहद ज़रूरी है और एक हाथ से आपको मछली को छान छान के निकालना भी पड़ता है, समझ लीजिएगा। तो बहुत बड़े तालाब में ऐसा कर पाना संभव नहीं है, तो इसलिए आप तालाब को छोटा रखिए। तो दोस्तों, ये आपको यह भी बता दें कि आप इसको Biofloc tank, pond liner tank, इनमें तो बहुत बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। इसको आप इस टैंक में हाई डेंसिटी में इजीली फार्मिंग कर सकते हैं। इसमें अच्छी बात आपकी क्या होगी कि देखिए आपका आउटलेट लगा रहेगा, कंट्रोल सिस्टम रहेगा, एरिएशन का तरीका रहेगा, मॉनिटरिंग कर पाएंगे, बायो सिक्योरिटी हो पाएगा, तो ये सारी सुविधाएं आपके पास रहेगी।
दोस्तों अब बारी आती है तालाब बनाने की। तो यदि आप तालाब में अच्छा खासा नेचुरल फीड रेडी रखेंगे तो आपको शुरू में बाहर से कमर्शियल फीड देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आपको जैसा आप तालाब को बनाते हैं उसी तरह बनाइए, तो जैसा रिचार्ज करते हैं गोबर, खाद, यूरिया वगैरह डाल करके आप Phytoplankton डेवलप करते हैं उस तरीके से करिए। यदि आपको इसमें कोई दिक्कत हो रही है तो मैंने एक वीडियो इससे ज़बरदस्त बना रखे हैं, बहुत अच्छी मेरी हाई रैंकिंग वीडियो है, पानी के तालाब के पानी को हरा कैसे करें, मैं आई बटन पर डाल दे रहा हूँ, उसको देख करके आप समझ लीजिएगा। आप भी ऐसा कर सकते हैं। और थोड़ा सा जब मछली बड़ा हो जाएगा तो तब इसको बाहर से फीड देने की ज़रूरत है, क्योंकि इनके बॉडी में प्रोटीन की हाई डिमांड रहती है। तो अब इसमें चाहे तो कुछ लाइव Fish भी आप खिला सकते हैं। अब सीड स्टॉकिंग की बात करें तो देखिए एरिएशन आपके पास में है तो 1000 फुट का जो आपका एरिया है, 1000 से 1500 फुट के आसपास का जो एरिया है उसमें आप 1200-1500 मछली बिना एरिएशन के भी डाल सकते हो। यदि आप एरिएशन डालोगे तो इसको डबल तो कर ही सकते हो। और रहा बात 10 से 15,000 फुट का एरिया है तो इसमें तो आप अच्छे खासे मछली स्टॉक कर सकते हो। अभी स्टॉकिंग के बाद आता है पानी के वाटर पैरामीटर्स के। देखिए मेन चीज़ इसमें आपको NO2 पे फोकस करना है, pH पे फोकस करना है और टर्बिडिटी को आपको पानी का जो TSS है इसको आपको 140 से लेकर के 500 के बीच में मेंटेन करना है, उससे ज़्यादा नहीं होने देना है। तो इससे आपके खर्चे भी कम होंगे और कम खर्चे में आप इसको पाल पाएंगे। अब सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्या होता है हार्वेस्टिंग के टाइम पे। तो देखिए दोस्तों देसी मांगुर का हार्वेस्टिंग साइज 100 ग्राम से लेकर 150 ग्राम होता है, जिसको रेडी होने में लगभग लगभग मान के चलिए साल भर लग जाते हैं, चाहे आप Biofloc में कर रहे हो चाहे तालाब में कर रहे हो। पर वही दूसरी तरफ हाइब्रिड मांगुर जो है ना वो 300 से 400 महीने में 500 ग्राम छू जाती है। पर अगर मार्केट रेट की बात की जाए तो देखिए आपको इसको 400 से 500 के बीच रेट तो मिलेगा ही मिलेगा। वहीं हाइब्रिड मांगुर आपको 80 रुपये, 70 रुपये, 100 रुपये मिलेगा और ऊपर से जेल के चक्कर भी जाने पड़ सकते हैं। तो इसमें जो खर्चा आएगा वो तो कम ही पड़ेगा। तो इसलिए झंझट को छोड़िए, देसी मांगुर की तरफ आइए। तो देसी मांगुर के बारे में सबसे ज़रूरी एक और चीज़ है कि इसका पुराना सीड कभी ना खरीदें, क्योंकि ये मछली साल में 2 बार ब्रीडिंग करती है। तो एक बार आपका अप्रैल मई के समय में और दूसरी बार जून जुलाई के समय में। तो जैसा ही आप बीज लें उसी से अपना कल्चर करें। अगर आपको क्वालिटी सीड खरीदना है तो हमारा नंबर दिया ही हुआ है, आप हमसे संपर्क कर ही सकते हैं, बिल्कुल आपकी मदद करेंगे। अब बात आती है कहाँ पर इसको करना चाहिए। यदि आप हरियाणा तरफ से हैं, बिहार तरफ से हैं, बिहार में तो कुछ बिक भी जाता है, हरियाणा, पंजाब, अमृतसर, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इस तरफ से तो इसकी फार्मिंग करना आपके लिए सही नहीं होगा, बेचना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। नॉर्थ ईस्ट एरिया हो गया, असम हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, उड़ीसा हो गया, बिहार हो गया, इन जगहों पे इसकी फार्मिंग आप इजीली कर सकते हैं और अच्छा खासा रेट मिला सकते हैं। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखिए तो आपको बिल्कुल प्रॉफिट होगा ही होगा। कुछ वाटर पैरामीटर्स में दिक्कत होगा, डिसीज होगा तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं, कस्टमर केयर का नंबर फ्लैश हो रहा है। तो उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों वीडियो आपकी काम की हो, और काम की हो तो किसी अपनों तक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ऐसे वीडियोस देखने के लिए। वीडियो का स्क्रिप्ट लिखा था केसर धराव जी ने और कैमरे के पीछे मैं पुष्पक राठिया। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार।